हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए the godfather movie को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ये मूवी क्राइम ड्रामा जॉनर की क्लासिक फिल्म मानी गई है और इसके बाद से ही क्राइम सेंट्रिक फिल्मों में क्लास दिखना शुरू हुआ था, क्योंकि godfather क्राइम के साथ साथ पर्सनल लाइफ में जूझने वाली सिचुएशंस को भी काफ़ी अच्छे से बताती है। तो चलिए बिना किसी देरी के कहानी को शुरू करते हैं। इस फिल्म की शुरुआत नाइनटीन फोर्टी फाइव में वीटो कॉर्लियोनी यानी कि godfather से होती है और आज के दिन godfather की बेटी कॉनी की शादी होती है। godfather अंडरवर्ल्ड में काफ़ी बड़े डॉन हैं और उनकी पॉलिटिक्स और पुलिस में काफ़ी अच्छी पकड़ भी है। आज godfather के दोस्त बोनासेरा उनसे मिलने आते हैं और वो उनसे अपनी बेटी के लिए जस्टिस मांगते हैं। वो कहते हैं कि मेरी बेटी के बॉयफ्रेंड और उसके दोस्त ने ज़बरदस्ती विस्की पिलाकर मेरी बेटी का रेप करने की कोशिश करी है। मेरी बेटी ने बहुत रेसिस्ट किया और वो उसका रेप तो नहीं कर पाए, पर उन्होंने मेरी बेटी को बहुत बुरी तरह मारा और यहाँ तक जबड़ा तोड़ दिया है। वो कहते हैं कि उन्होंने एक अच्छे अमेरिकन के नाते उन लड़कों पर पुलिस केस किया, पर आखिर में वो दोनों सज़ा दिए बगैर कोर्ट से छोड़ दिए गए और लास्ट में वो मुझ पर हंस रहे थे। वो godfather से कहते हैं कि आप जो चाहेंगे मैं वो करने को तैयार हूँ, बस उन दोनों लड़कों को उतनी ही तकलीफ़ होनी चाहिए जितनी मेरी लड़की को पहुँची है। godfather पूरी बात सुनने के बाद बोनासेरा को मना कर देते हैं, क्योंकि बोनासेरा godfather का काफ़ी पुराना दोस्त भी रह चुका है, पर उसने काफ़ी सालों से godfather से कोई बात नहीं करी है। godfather बोनासेरा से कहते हैं कि तुम्हें हमेशा से कानून पर भरोसा था और तुम आज मेरे पास आए हो, और वो भी दोस्ती के नाते नहीं बल्कि मुझे पैसे देकर तुम मुझसे ये काम करवाना चाहते हो और ऐसा करके तुम मेरी इंसल्ट कर रहे हो। इसके बाद बोनासेरा godfather का हाथ चूमते हुए उनको godfather बोलता है और दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाता है। godfather उससे कहते हैं कि तुम अब जाओ और उन दोनों लड़कों को सज़ा दिलाने का काम मेरे ऊपर छोड़ दो और ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए मेरी बेटी का वेडिंग गिफ्ट होगा। इसके बाद godfather अपनी बेटी की शादी में शरीक हो जाते हैं। godfather के परिवार में उनकी बेटी के अलावा उनके तीन बेटे होते हैं, जिसमें सबसे बड़ा बेटा सोनी, उससे छोटा फ्रेडो और सबसे छोटा माइकल होता है। और इसके अलावा godfather का एक एडॉप्टेड सन भी होता है जिसका नाम टॉम हैगन होता है। आज godfather की पार्टी में हॉलीवुड सेलिब्रिटी जॉनी फॉन्टेन भी आता है। जॉनी godfather का गॉडसन है। जॉनी को देखकर पार्टी में सब लोग बहुत खुश होते हैं। यहाँ माइकल अपनी गर्लफ्रेंड के के साथ बैठा होता है और वो उसे बताता है कि जॉनी मेरे फादर को बहुत मानता है क्योंकि वो इतना बड़ा सेलिब्रिटी मेरे डैड की वजह से ही बन पाया है। मेरे डैड ने उसको काम दिलाने में उसकी काफ़ी मदद करी थी। जॉनी सबके बीच गाना गाता है और इसके बाद godfather से जाकर उनके कैबिन में मिलता है। जॉनी बहुत परेशान होता है क्योंकि उसके करियर में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा होता है। वो godfather को बताता है कि हॉलीवुड में जैक वोल्ट्स नाम का एक बड़ा डायरेक्टर एक बहुत बड़ी वॉर फिल्म बना रहा है और मुझे काम देने से साफ मना कर रहा है। मुझे अगर उस फिल्म में काम मिल गया तो मेरा डूबता हुआ करियर दोबारा से चल निकलेगा। वो godfather से उसकी मदद करने के लिए कहता है।
godfather जॉनी से कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, कुछ दिनों के अंदर ही वो तुम्हें इस फिल्म में काम देगा और इसकी जिम्मेदारी तुम मेरे ऊपर छोड़ दो। इसके बाद godfather टॉम हैगन को उस डायरेक्टर से मिलने के लिए कहते हैं और टॉम आज ही रात की फ़्लाइट से उस डायरेक्टर के पास पहुंच जाता है। टॉम उस डायरेक्टर से मीटिंग करता है और जॉनी को अपनी फिल्म में काम देने के लिए कहता है, पर वो डायरेक्टर अभी भी अपनी ज़िद पर अड़ा होता है और कहता है कि जाकर अपने godfather से बोल देना कि मैं किसी भी कीमत पर जॉनी को काम नहीं दूंगा। इसके बाद टॉम वहां से चला जाता है और अगली सुबह जब वो डायरेक्टर सोकर उठता है तो उसके बिस्तर पर उसके पसंदीदा घोड़े का कटा हुआ सिर पड़ा होता है, जिसके खून से उसका पूरा बिस्तर लथपथ हो चुका होता है। वो इसे देखकर काफ़ी बुरी तरह डर जाता है और इसके बाद वो जॉनी को अपनी फिल्म में काम दे देता है। टॉम हैगन वापस आने के बाद godfather और सोनी के साथ एक मीटिंग करता है और वो उन्हें बताता है कि सोलोजो नाम का एक बड़ा ड्रग डीलर हमारे साथ काम करना चाहता है। godfather ड्रग्स के बिजनेस में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, पर फिर भी वो सोलोजो के साथ एक मीटिंग रखते हैं। सोलोजो इस मीटिंग में उन्हें थर्टी परसेंट हिस्सा देने की बात कहता है और इसके बदले godfather से उनकी पॉलिटिकल सपोर्ट चाहता है। सोनी इस डील में इंटरेस्टेड होता है, पर godfather सोलोजो को मना कर देते हैं और कहते हैं कि उन्हें ड्रग्स का बिजनेस गैम्बलिंग और क्राइम से ज़्यादा रिस्की लगता है। godfather मना तो कर देते हैं, पर वो ये जानना भी चाहते हैं कि उनके मना करने के बाद सोलोजो के दिमाग में क्या चल रहा है। दरअसल न्यूयॉर्क में godfather की कॉर्लियोनी फैमिली के अलावा पांच दूसरे परिवार भी होते हैं जो मिलकर अंडरवर्ल्ड का काम देखते हैं और godfather ये जानना चाहते हैं कि क्या कोई दूसरा परिवार उसका साथ तो नहीं दे रहा है, और इसके लिए वो अपने खास आदमी लूका ब्रासी को बुलाते हैं। लूका ब्रासी godfather का बाकी बहुत वफादार आदमी होता है और बहुत ही ज़्यादा खूंखार होता है। वो लूका से कहते हैं कि सोलोजो से जाकर मिलो और पता करने की कोशिश करो कि आखिर उसके दिमाग में क्या चल रहा है। इसके बाद जब लूका सोलोजो से मिलने जाता है तो सोलोजो के साथ में ब्रूना टटालिया भी बैठा होता है। टटालिया फैमिली उन्हीं पांच परिवारों में से एक होती है और वो सोलोजो को सपोर्ट देने के लिए तैयार होती है। सोलोजो लूका ब्रासी से कहता है कि godfather का साथ छोड़कर तुम मेरे लिए काम करो, और लूका के मना करने पर वो टटालिया के साथ मिलकर लूका को जान से मार देता है। इसके बाद ये लोग टॉम हैगन को एक स्टोर के बाहर से किडनैप कर लेते हैं और इसके बाद ही जब godfather अपने बेटे फ्रेडो के साथ मार्केट में फ्रूट खरीदने गए होते हैं तो ये उन पर भी अटैक करते हैं। ये लोग godfather की पीठ पर पांच गोलियां मारकर भाग जाते हैं। godfather का बेटा फ्रेडो जब तक अपनी गाड़ी से बाहर निकलता है तब तक godfather जख्मी होकर नीचे गिर पड़े होते हैं। अब ये बात माइकल को पता लगती है तो वो ऐसे टाइम पर तुरंत न्यूयॉर्क में अपनी फैमिली के पास वापस आ जाता है। अब सीन शिफ्ट होता है सोलोजो पर, जहां वो टॉम हैगन को बता रहा होता है कि godfather पांच गोलियां खाने के बाद भी जिंदा बच गया है और फिलहाल बिजनेस की बागडोर सोनी के हाथ में है, और मैं चाहता हूं कि तुम सोनी से इस बिजनेस में मेरा साथ देने के लिए बात करो क्योंकि उस दिन डील में सोनी इंटरेस्टेड था। वो कहता है कि अगर ऐसा नहीं होता है तो मेरे ऊपर टटालिया फैमिली का तो हाथ है ही और godfather के साथ साथ मैं बाकियों को भी देख लूँगा।
इसके बाद टॉम सोनी के साथ मीटिंग रखता है और इसमें माइकल भी शामिल होता है। टॉम सोनी को सोलोजो का साथ देने के लिए कहता है, पर सोनी godfather की मर्जी के बगैर ऐसा नहीं करना चाहता है। सोनी माइकल से लूका को फ़ोन लगाने के लिए कहता है क्योंकि उसे पता है कि लूका को godfather ने सोलोजो से बात करने के लिए भेजा था और वो ये जानना चाहता है कि उनके बीच में क्या बातचीत हुई थी। माइकल के फ़ोन लगाने पर लूका का फ़ोन नहीं मिलता है और थोड़ी ही देर में इनका एक आदमी एक पार्सल लेकर अंदर आता है और जब ये इस पार्सल को ओपन करते हैं तो उसमें दो मरी हुई मछलियाँ होती हैं, जिसका मतलब होता है कि लूका ब्रासी को मारकर समुद्र में फेंक दिया गया है। इसके बाद माइकल अपने डैड से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाता है तो वो देखता है कि उसके डैड की सिक्योरिटी में वहाँ एक भी आदमी नहीं होता है। ये देखकर माइकल समझ जाता है कि अब उसके डैड की जान को खतरा है और वो तुरंत सोनी को फ़ोन लगाकर इसकी इन्फॉर्मेशन देता है और इसके बाद तुरंत नर्स की मदद लेकर अपने डैड को दूसरे रूम में शिफ्ट करता है। थोड़ी देर में हॉस्पिटल में एंजो नाम का एक शख्स आता है जो कि godfather के वेलविशर होता है और उनसे मिलने आया होता है। माइकल उसको लेकर हॉस्पिटल के बाहर जाता है और तभी एक कार में सोलोजो के लोग godfather को मारने के लिए आते हैं। माइकल एंजो से अपने कोट की जेब में इस तरह हाथ डालने के लिए कहता है जैसे उसके पास गन हो। माइकल खुद भी एंजो के साथ ऐसा ही करता है, जिससे कार में बैठे लोगों को ये लगता है कि ये godfather के बॉडीगार्ड्स हैं और वो वहाँ से चले जाते हैं। और इस तरह माइकल अपने दिमाग का यूज़ करके अपने डैड के ऊपर होने वाले हमले को रोक देता है। पर थोड़ी ही देर में यहाँ पर पुलिस आ जाती है। New York police captain मैक्लस्की, जो कि सोलोजो के लिए काम करता है, वो यहाँ पर माइकल की जेब से गन बरामद करके उसको जेल भेजना चाहता है। माइकल को समझ में आ जाता है कि मैक्लस्की सोलोजो के साथ मिला हुआ है और वो उससे पूछता है कि तुमने सोलोजो से कितने पैसे खाए हैं, क्योंकि हॉस्पिटल में खड़े पुलिस गार्ड्स को भी मैक्लस्की नहीं हटवाया होता है। इस बात पर मैक्लस्की को गुस्सा आ जाता है और वो माइकल के मुंह पर एक ज़ोरदार पंच मारता है। इसके बाद मैक्लस्की माइकल को यहाँ से लेकर जाने लगता है, पर इतनी ही देर में यहाँ पर टॉम हैगन कुछ लोगों के साथ आ जाता है और मैक्लस्की को समझाता है कि ये सब प्राइवेट डिटेक्टिव्स हैं और इनके पास गन रखने का अधिकार है और अगर तुम माइकल को लेकर जाओगे तो तुम्हें मुझे कोर्ट में झेलना पड़ेगा। इसके बाद मैक्लस्की को वहाँ से जाना पड़ता है। दूसरी तरफ सोनी टटालिया फैमिली में ब्रूनो टटालिया को मरवा देता है, वही ब्रूनो टटालिया जिसने सोलोजो के साथ मिलकर लूका ब्रासी की जान ली थी। ब्रूनो टटालिया के मरने के बाद सोलोजो कॉर्लियोनी फैमिली के साथ एक मीटिंग रखना चाहता है, पर वो ये मीटिंग सिर्फ और सिर्फ माइकल के साथ रखना चाहता है और कहता है कि इस मीटिंग में मैक्लस्की भी शामिल रहेगा। सोनी मैक्लस्की का नाम सुनकर भड़क जाता है और वो चाहता है कि इस मीटिंग में मैक्लस्की को मरवा दिया जाए, पर टॉम हैगन उसे ऐसा करने के लिए मना करता है और कहता है कि मैक्लस्की के मरने का मतलब है कि सारी पुलिस से दुश्मनी लेना, इससे बाकी पांच डॉन फैमिलीज भी हमारे अगेंस्ट हो जाएंगी और टटालिया फैमिली तो वैसे ही अब हमारी दुश्मन बन चुकी है। माइकल कहता है कि वो ये मीटिंग करने के लिए तैयार है और इसमें मैक्लस्की के साथ साथ वो सोलोजो को भी जान से मारेगा।
वैसे तो माइकल ने चार साल पहले यू एस मरीन ज्वाइन कर ली थी और उसका अपने डैड के इस बिजनेस से कोई लेना देना नहीं होता है, पर माइकल यहाँ पर सोलोजो और मैकलस्की दोनों से ही अपने डैड के ऊपर हुए अटैक का बदला लेना चाहता है। माइकल कहता है कि कोशिश करो कि ये मीटिंग किसी पब्लिक प्लेस पर हो। कहता है कि मीटिंग से पहले वो लोग मेरी तलाशी लेंगे तो मैं अपने साथ गन लेकर नहीं जा पाऊंगा और अगर मुझे पहले से वहाँ गन रखी मिल जाएगी तो मैं उन दोनों को मार दूंगा। सोनी फ़ोन लगाकर ये पता करता है कि ये मीटिंग किस रेस्टोरेंट में होने वाली है और अपने खास आदमी क्लेमेंजो को बोलकर वॉशरूम में गन रखवा देता है। इसके बाद इन तीनों की उस रेस्टोरेंट में मीटिंग होती है। माइकल बीच में उठकर वॉशरूम के लिए जाता है और वहाँ से गन लेकर वापस आता है और इसके बाद ही इन दोनों को ही शूट कर देता है। अब इन दोनों की मौत की खबर न्यूयॉर्क में बहुत बड़ी खबर बन जाती है, जिससे पुलिस एक्शन में आकर अंडरवर्ल्ड में इन्वॉल्व काफ़ी लोगों का एनकाउंटर करती है। इसके कुछ दिन बाद godfather ठीक होकर अपने घर आ जाते हैं। अब जब godfather को मालूम चलता है कि सोलोजो और मैकलस्की को माइकल ने जान से मारा है और फिलहाल लगभग साल भर के लिए वो अंडरग्राउंड हो गया है, तो उन्हें इस बात का काफ़ी दुख होता है, क्योंकि वो कभी नहीं चाहते थे कि माइकल उनके इस अंडरवर्ल्ड बिजनेस का हिस्सा बने। साथ ही उनको बताया जाता है कि फ्रेडो को भी सेफ रखने के लिए लास वेगस भेज दिया गया है। माइकल को दो बॉडीगार्ड्स के साथ सिसिली भेज दिया गया होता है और यहाँ माइकल को एक बहुत ही सुंदर लड़की टकराती है। माइकल पहली बार में ही उसे पसंद करने लगता है और उसके घर वालों से बात करके उससे शादी कर लेता है। अब एक दिन सोनी अपनी बहन कॉनी से मिलने जाता है और देखता है कि उसके पति क्लारो ने उसको बहुत बेरहमी से मारा होता है और इसके बाद वो क्लारो को ढूंढकर बहुत बुरी तरह मारता है और कहता है कि अगर आज के बाद तुमने मेरी बहन को हाथ भी लगाया तो मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। पर अभी कुछ ही दिन बीतते हैं और कॉनी और क्लारो का फिर से बड़ा झगड़ा होता है और, और क्लारो फिर से उसे बहुत बुरी तरह मारता है। कॉनी फ़ोन लगाकर सोनी को यह बात बताती है। सोनी ये सुनते ही गुस्से में आ जाता है और अकेला ही बिना किसी को लिए क्लारो को सबक सिखाने के लिए निकल पड़ता है। पर सोनी को नहीं पता था कि ये पूरा एक ट्रैप है और उसकी फील्डिंग सेट कर दी गई है। सोनी की चेक पोस्ट पर पहुंचते ही वहां पर काफ़ी सारे छुपे हुए लोग उसे गोलियों से भून देते हैं और वो वहीं मारा जाता है। इसके बाद माइकल को उसके भाई के मरने की न्यूज़ दी जाती है और उसे बताया जाता है कि यहाँ सिसिली में उसका रहना भी सेफ नहीं है और वो दोबारा न्यूयॉर्क आ जाए। माइकल यहाँ से निकलने से पहले अपनी बीवी को उसके डैड के घर छोड़ना चाहता है। माइकल तैयार होकर नीचे उतरता है और माइकल की वाइफ पहले से गाड़ी में बैठी होती है। तभी माइकल अपने एक बॉडीगार्ड को भागते हुए देखता है और वो समझ जाता है कि कुछ तो गड़बड़ है। दरअसल उस बॉडीगार्ड ने माइकल को मारने के लिए गाड़ी में बॉम्ब फिट कर दिया होता है। माइकल को कुछ समझ में आता है और वो कार में बैठी अपनी बीवी को तुरंत बाहर आने के लिए कहता है, पर उतनी ही देर में उसकी बीवी गाड़ी स्टार्ट कर देती है और उस ब्लास्ट में मारी जाती है।
दूसरी तरफ godfather अपने बेटे सोनी की मौत से काफ़ी दुखी होते हैं और वो अंडरवर्ल्ड की पांचों फैमिलीज़ के साथ एक मीटिंग रखते हैं। वो टटालिया फैमिली से कहते हैं कि तुमने और मैंने दोनों ने अपने बेटों को खोया है और हम सबके रिश्ते ख़राब हो चुके हैं। मैं चाहता हूँ कि हम सारे लोगों के रिश्ते पहले की तरह बन जाएं। मैं कल भी ड्रग्स के सपोर्ट में नहीं था और आज भी नहीं हूँ, क्योंकि ये हमारी आने वाली पीढ़ियों को खोखला कर देगा। पर अगर आप सब इसी में इंटरेस्टेड हैं और इसमें फ्यूचर देखते हैं तो मैं इसमें शामिल होने को भी तैयार हूँ। बस मेरी एक शर्त है कि मेरे बेटे माइकल को किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुँचना चाहिए, वरना इस मीटिंग में बैठा हर शख्स उसका जिम्मेदार होगा। इसके बाद माइकल पूरी तरह से अपने डैड के बिजनेस में शामिल हो जाता है और उन्हें लगभग एक साल तक सपोर्ट करता है। और इसके बाद वो अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड के से मिलने जाता है और उसे शादी के लिए प्रपोज करता है। माइकल उसको बताता है कि उसने अपने डैड का बिजनेस ज्वाइन कर लिया है। इस बात पर के काफ़ी नाराज़ होती है और कहती है कि तुमने कहा था कि तुम कभी भी उस बिजनेस में शामिल नहीं होगे, पर माइकल उसे यकीन दिलाता है कि वो अगले पाँच सालों में सब कुछ बदल देगा और अपना पूरा बिजनेस लीगल तरीके से करेगा। और इसके बाद ही इन दोनों की शादी हो जाती है। अब लगभग पाँच साल का समय ऐसे ही बीत जाता है और अब तक माइकल के दो बच्चे भी हो गए होते हैं और वो पूरा का पूरा बिजनेस संभाल रहा होता है, क्योंकि अब godfather की सेहत उम्र के साथ ढलती जा रही थी। इसके बाद माइकल लास वेगास जाकर मो ग्रीन और अपने भाई फ्रेडो से मिलता है। मो ग्रीन भी उन्हीं पांच फैमिलीज में से एक होता है। माइकल यहाँ पर ग्रीन से एक मीटिंग करता है और उससे उसका कसिनो और होटल खरीदने की बात करता है, पर ग्रीन उसे मना कर देता है और कहता है कि मैंने तुम्हारे भाई को उस समय पनाह दी थी जब उसकी जान खतरे में थी और आज तुम मेरा ही होटल और कसिनो खरीदने आए हो। माइकल कहता है कि मेरे डैड ने तुम पर उस वक्त पैसे लगाए थे जब तुम कुछ भी नहीं थे। माइकल ग्रीन से कहता है कि मुझे किसी भी कीमत पर कसिनो चाहिए और तुम मुझे अपना दाम बताओ। और माइकल की ज़िद के आगे मो ग्रीन को ये बात माननी पड़ती है। इस मीटिंग में जॉनी भी होता है और माइकल उससे कहता है कि तुम साल में कम से कम पाँच बार इस होटल और कसिनो में आया करोगे और साथ में अपने हॉलीवुड फ्रेंड्स को भी लाओगे, जिससे बिजनेस बढ़ेगा। जॉनी माइकल की बात मानता है और कहता है कि मैं godfather के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। और इसके बाद माइकल न्यूयॉर्क वापस आ जाता है। एक बार माइकल के डैड उसको समझाते हैं कि तुम्हारी जब भी कोई डॉन बार्जिनी के साथ मीटिंग रखवाने की बात करे और प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी ले तो समझ जाना वो मीटिंग सिर्फ और सिर्फ तुम्हें मारने की साजिश होगी, क्योंकि बार्जिनी बहुत ही घटिया आदमी है और मैं उस पर कभी भरोसा नहीं करता। माइकल अपने डैड की बातों को ध्यान से सुनता है और उन्हें यकीन दिलाता है कि वो सब कुछ हैंडल कर लेगा। अब टाइम धीरे धीरे और आगे बढ़ता है और लगभग पाँच साल और बीत जाते हैं। डॉन वीटो कॉर्लियोनी जब एक बार माइकल के बेटे के साथ खेल रहे होते हैं तभी उन्हें हार्ट अटैक आता है, जिससे उनकी मौत हो जाती है। इसके बाद जब उनका फ्यूनरल होता है तो उसमें अंडरवर्ल्ड के सभी लोग आए होते हैं। माइकल के पास उनका वफादार आदमी टेसियो आता है और वो कहता है कि डॉन बार्जिनी तुम्हारे साथ एक मीटिंग करना चाहते हैं और सिक्योरिटी की चिंता ना करो, मैं उसे हैंडल कर लूँगा।
माइकल को अपने पिता की बात याद आ जाती है, पर अभी वो बिल्कुल शांत रहता है और बाजिनी को हाँ बोल देता है। इसके बाद जिस दिन माइकल की मीटिंग होनी होती है उस दिन वो चर्च में कॉनी के बेटे का godfather बना होता है और माइकल ने आज ही उन पांचों फैमिलीज़ के लोगों की फील्डिंग सेट कर दी होती है और माइकल के लोग एक एक करके उन पांचों लोगों को जान से मार देते हैं। चर्च से निकलने के बाद माइकल क्लारो को एक मीटिंग के लिए बुलाता है और थोड़ी देर में उससे जाकर मिलता है। माइकल उससे कहता है कि मुझे मालूम है कि सोनी के मर्डर में तुम्हारा हाथ था, क्योंकि तुम ये बात जानते थे कि कॉनी को मारने की बात सुनकर वो तुरंत भागता हुआ तुम्हारे पास आएगा। बस मुझे ये बताओ कि ये काम तुमको किसने दिया था। क्लारो काफ़ी घबरा जाता है, पर माइकल कहता है घबराओ नहीं, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं करूंगा, आखिरकार तुम्हें मारकर मैं अपनी बहन को विधवा नहीं करने वाला हूं और आज ही मैं तुम्हारे बच्चे का godfather भी बनाऊं। माइकल के दबाव में क्लारो सच बोल देता है और कहता है कि उसने बाजिनी के कहने पर ऐसा किया था। माइकल कहता है कि तुम्हारी सज़ा ये है कि तुम आज ही लास वेगस चले जाओ और आज के बाद अपनी शक्ल मत दिखाना। इसके बाद जब क्लारो बाहर गाड़ी में बैठकर जाने लगता है, क्यों पर क्लारो शायद माइकल को समझ नहीं पाया है और तभी कार में पीछे बैठा माइकल का खास आदमी उसका गला घोट कर उसको जान से मार देता है। अपने पति की मौत की खबर सुनकर कॉनी पागल सी हो जाती है और वो आकर माइकल के ऊपर पागलों की तरह चिल्लाती है कि उसने उसके पति को मरवा दिया है। माइकल अपने आदमियों को उसे ले जाने के लिए कहता है। ये देखकर माइकल की वाइफ के भी माइकल के ऊपर नाराज़ होती है और पूछती है कि क्या ये सच है। माइकल यहाँ उससे झूठ बोलता है कि ये सच नहीं है, जिससे के सेटिस्फाई हो जाती है और रूम के बाहर जाकर माइकल के लिए ड्रिंक बनाने लगती है। उतनी ही देर में माइकल के लोग आकर उसका हाथ चूमते हैं और उसको डॉन कॉर्लियोनी कहकर बुलाते हैं और इसके बाद वो लोग कमरे का दरवाज़ा बंद कर देते हैं। ये देखकर के के समझ में आ जाता है कि माइकल अब वो माइकल नहीं रहा जिसको वो जानती थी, वो अब पूरी तरह बदल चुका है, वो अब एक बहुत बड़ा डॉन बन गया है। और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी भी यहीं पर ख़त्म होती है। ये फिल्म साल उन्नीस सौ बहत्तर की सबसे सक्सेसफुल फिल्म थी और मज़े की बात यह है कि इस फिल्म के प्रोडक्शन हाउस ने al pacino और marlin brando की कास्टिंग पर ऐतराज़ जताया था, पर इस पूरी फिल्म में ये दो कैरेक्टर्स ही सबसे ज़्यादा छाए रहे और इन दोनों ने ही अपनी एक्टिंग के लिए काफ़ी अवार्ड्स भी जीते हैं। चैनल पर अगर आप नए आए हों तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।